नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। आज मैं महाजनपद काल से महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आई हूँ। इससे पहले यानी कि unit first REET SST unit first भारतीय सभ्यता संस्कृति और समाज, उसका आज लास्ट चैप्टर है। इससे पहले सभ्यताएं, वैदिक सभ्यता, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इनके वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ और ये आज महाजनपद का आखिरी चैप्टर है। इसे आप देखिए, आपके दोस्तों को दिखाइए, यानी कि शेयर कीजिए। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, महाजनपदों में सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य कौन से थे? महाजनपदों में सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य कौन से थे? तो आंसर हो जाएगा चार शक्तिशाली राज्य थे। कौन कौन से? मगध, वत्स, कौशल और अवंती। चार, मगध, वत्स, कौशल और अवंती। अगला प्रश्न है, हर्यक वंश कब से कब तक रहा? तो आंसर हो जाएगा हर्यक वंश 544 से 412 ईसा पूर्व तक रहा। हर्यक वंश कब से कब तक रहा? 544 से 412 ईसा पूर्व तक रहा है। अगला प्रश्न है, हर्यक वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो हर्यक वंश का सबसे प्रतापी राजा था बिंबिसार। मगध साम्राज्य पर चार प्रमुख वंशों ने कह सकते हैं राज किया, जिसमें प्रथम वंश है हर्यक वंश, जिसका प्रतापी शासक था बिंबिसार। अगला प्रश्न है, जैन साहित्य में बिंबिसार को क्या कहा गया है? तो जैन साहित्य में बिंबिसार को श्रेणिक कहा गया है। क्या कहा गया है? श्रेणिक। अगला प्रश्न है, बिंबिसार का विवाह किसके साथ हुआ? तो बिंबिसार का विवाह हुआ था महाकौशला के साथ, यानी बिंबिसार की पत्नी का नाम है महाकौशला। अगला प्रश्न है, बिंबिसार को दहेज में 1 लाख रुपए की वार्षिक आय वाला कौन सा प्रांत मिला? यानी कि बिंबिसार को दहेज में एक प्रांत मिला था, कौन सा? काशी। आंसर हो जाएगा काशी, यानी कि 1 लाख रुपए की वार्षिक आय वाला प्रांत था। अगला प्रश्न है, बिंबिसार की दूसरी पत्नी कौन थी? पहली पत्नी ऊपर अभी जस्ट पढ़ा हमने महाकौशला, तो दूसरी पत्नी कौन थी? तो दूसरी पत्नी हो जाएगी चेलन्ना। पहली पत्नी महाकौशला, दूसरी पत्नी चेलन्ना। अगला प्रश्न है, उसने कौन से नवीन नगर की स्थापना करवाई थी? तो नवीन नगर की स्थापना करवाई थी किसने? बिंबिसार ने। कौन से की? राजगृह की। आंसर हो जाएगा राजगृह। अगला प्रश्न है, बिंबिसार ने कौन सा उद्यान बुद्ध तथा संघ के निर्मित कर दिया? बिंबिसार ने कौन सा उद्यान बुद्ध तथा संघ के निर्मित कर दिया? तो आंसर हो जाएगा वेलुवन।
कौन सा उद्यान? वेलुवन उद्यान बुद्ध और संघ के निर्मित कर दिया। अगला प्रश्न है, कुणिक किसे कहा जाता था? कुणिक किसे कहा जाता था? यानी कि कुणिक किसी की उपाधि है या कह सकते हैं किसी का नाम है। तो आंसर क्या हो जाएगा? कुणिक किसे कहा जाता था? अजातशत्रु को। आंसर हो जाएगा अजातशत्रु। अगला प्रश्न है, अजातशत्रु ने किस युद्ध में महाशिलाकंटक तथा रथमूलस का प्रयोग किया? अजातशत्रु ने किस युद्ध में महाशिलाकंटक तथा रथमूलस का प्रयोग किया? आंसर हो जाएगा वैशाली के लिच्छवियों के साथ। यानी कि वैशाली के लिच्छवियों के साथ जब युद्ध हुआ तो अजातशत्रु ने महाशिलाकंटक तथा रथमूलस प्रयोग किया। उदयन या उदयभद्र का शासन कब से कब तक रहा? तो इसका शासन रहा था 460 से 444 ईसा पूर्व। उदयन तथा या यानी कि उदयन को उदयभद्र भी कहते हैं, इसका शासन कब से कब तक रहा? तो 460 से 444 ईसा पूर्व तक। अगला प्रश्न है, गंगा तथा सोन नदी के संगम पर उदयन ने किस नगर की स्थापना की? गंगा तथा सोन नदी के संगम पर उदयन ने किस नगर की स्थापना की? तो आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, शिशुनाग वंश का शासन कब से कब तक रहा? तो शिशुनाग वंश का जो शासन है वो 412 से 344 ईसा पूर्व तक रहा। अगला प्रश्न है, शिशुनाग ने किन राज्यों को मगध साम्राज्य का भाग बनाया? किन राज्यों को मगध साम्राज्य का भाग बनाया? तो आंसर होगा अवंती व एवं वत्स। अवंती एवं वत्स। अगला प्रश्न है, कालाशोक का शासन कब से कब तक रहा? तो कालाशोक का शासन 394 से 366 ईसा पूर्व तक रहा। कालाशोक के शासनकाल में बौद्ध धर्म किन बौद्ध संघों में बढ़ गया था? तो कालाशोक के शासनकाल में बौद्ध धर्म दो संघों में बढ़ चुका था, स्थविर और महासंघिक। स्थविर और महासंघिक ये आगे जाकर महायान और हीनयान कहलाएंगे। अगला प्रश्न है, कालाशोक का या कालाशोक वंश का अंतिम शासक कौन था? कालाशोक वंश का अंतिम शासक कौन था? आंसर हो जाएगा महापद्मनंद। कालाशोक वंश नहीं होगा, ये होगा शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन था। कालाशोक तो खुद शिशुनाग वंश का शासक था, तो ये है यहाँ पर शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन था? आंसर हो जाएगा महापद्मनंद। अगला प्रश्न है, कर्टियस के अनुसार महापद्मनंद का पिता किस जाति से थे? तो कर्टियस के अनुसार महापद्मनंद का पिता नाई जाति से थे। अगला प्रश्न है, पुराणों में महापद्मनंद को कौन सी उपाधियां दी गई? पुराणों में महापद्मनंद को कौन सी उपाधियां दी गई? पृथ्वी का राजा, अनुलंघित शासक, सर्वाशंत्रांक। यानी कि महापद्मनंद को पुराणों में उपाधियां दी गई है, पृथ्वी का राजा कहा गया है, अनुलंघित शासक कहा गया है, सर्वाक्षत्रंताक कहा गया है। अगला प्रश्न है, घनानंद को ग्रीक लेखकों ने क्या कहा है? घनानंद को ग्रीक लेखकों ने क्या कहा है? तो घनानंद को ग्रीक लेखकों ने कहा है अग्रमिज एवं जैन्द्रमिज। क्या कहा है? अग्रमिज एवं जैन्द्रमिज। अगला प्रश्न है, हखामनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? हखामनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? आंसर हो जाएगा साइरस द्वितीय। साइरस द्वितीय हखामनी साम्राज्य का संस्थापक था। सिकंदर ने पोरस को किस युद्ध में हराया? आंसर होगा हाइडेस्पेस झेलम। सिकंदर ने पोरस को हाइडेस्पेस झेलम युद्ध में हराया था। अगला प्रश्न है, सिकंदर की मृत्यु कहाँ पर हुई? सिकंदर की मृत्यु बगदाद के निकट बेबीलोन में हुई थी। सिकंदर की मृत्यु बगदाद के निकट बेबीलोन में हुई थी। अगला प्रश्न है, अवंती के शासक चंड प्रद्योत की चिकित्सा के लिए बिंबिसार ने किसे भेजा था? अवंती के शासक चंड प्रद्योत की चिकित्सा के लिए बिंबिसार ने किसे भेजा था? तो आंसर होगा राजवैद्य जीवक को। राजवैद्य जीवक को कहाँ भेजा था? तो अवंती के शासक के लिए चंड प्रद्योत की चिकित्सा के लिए किसने भेजा था? बिंबिसार ने। बिंबिसार के शासनकाल में प्रसिद्ध वास्तुकार कौन थे? बिंबिसार के शासनकाल में प्रसिद्ध वास्तुकार पूछा है कौन थे? आंसर होगा महागोविंद। कौन थे? महागोविंद। मतों की गणना करने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? तो मतों की गणना करने वाला अधिकारी शालाग्राहक कहलाता था। अगला प्रश्न है, हिमालयी क्षेत्र के शासक क्या कहलाते थे? हिमालयी क्षेत्र के शासक विराट कहलाते थे। अगला प्रश्न है, भूमि की नाप करने वाला अधिकारी कौन होता था? भूमि की नाप करने वाला अधिकारी रज्जु ग्राहक होता था। अनाज की तोल का निरीक्षण कौन करता था? तो अनाज की तोल का निरीक्षण द्रोण मापक करता था। कौन करता था? द्रोण मापक। महाजनपद काल में कर एकत्र करके करने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? ये करके नहीं होगा, करने वाला। महाजनपद काल में कर एकत्र करने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? तो कहलाता था बलि साधक। क्या कहलाता था? बलि साधक। कर को खजाने में छिपाने कर को खजाने में जमा करने वाला क्या कहलाता था? तो कर को खजाने में जमा करने वाला बागदूत कहलाता था। क्या कहलाता था? बागदूत। अजातशत्रु के दो मंत्री कौन थे? अजातशत्रु के दो मंत्री थे सुदित तथा वत्सकार। सुदित तथा वत्सकार। अगला प्रश्न है, चंचु श्रीवास्थी तथा श्लाका का वृत्ति क्या था या क्या थे? चंचु श्रीवास्थी तथा श्लाका वृत्ति क्या थे? क्या थे? प्रमुख दुर्भिक्ष थे। क्या थे? प्रमुख दुर्भिक्ष। तांबे का सिक्का क्या कहलाता था? तो तांबे का सिक्का कहलाता था शान। कथा सरित सागर के अनुसार उदयन का संबंध किससे था? तो कथा सरित सागर के अनुसार उदयन का संबंध पांडवों से था। डेरियस ने सिंधु नदी की खोज करने के लिए किसे भेजा? डेरियस ने सिंधु नदी की खोज करने के लिए साइलेक्स को भेजा। किसे भेजा? साइलेक्स को भेजा। अगला प्रश्न, तक्षशिला के शासक ने सिकंदर के सामने कहाँ आत्मसमर्पण किया? तक्षशिला के शासक ने सिकंदर के सामने कहाँ आत्मसमर्पण किया? तो आंसर होगा निकेया। निकेया एक जगह है जहाँ पर सिकंदर ने तक्षशिला के शासक के सामने आत्मसमर्पण किया था। तक्षशिला वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है। अगला प्रश्न है, बिंबिसार के साम्राज्य में कितने गांव थे? बिंबिसार के साम्राज्य में 80,000 गांव थे। बिंबिसार के साम्राज्य में 80,000 गांव थे। बिंबिसार की हत्या किसने की थी? बिंबिसार की हत्या पुत्र अजातशत्रु ने की थी। उदयन द्वारा किसकी हत्या की गई थी? तो उदयन द्वारा पिता अजातशत्रु की हत्या की गई थी। अगला प्रश्न है, महापद्मनंद का कौन सा पुत्र सिकंदर का समकालीन था? महापद्मनंद का कौन सा पुत्र सिकंदर का समकालीन था? आंसर हो जाएगा घनानंद। घनानंद का विनाश किसने किया था? घनानंद का विनाश चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। किसकी सहायता से? चाणक्य की सहायता से। अगला प्रश्न है, राजा के पुत्र के जन्म के अवसर पर महाजनपद काल में कौन सा कर लिया जाता था? राजा के पुत्र के जन्म के अवसर पर महाजनपद काल में कौन सा कर लिया गया या लिया जाता था? तो आंसर हो जाएगा दुग्ध कर। दुग्ध कर लिया जाता था। ईरान की आर्मेनिक लिपि से कौन सी लिपि अपनाई गई थी? आंसर हो जाएगा खरोष्ठी लिपि। छठी शताब्दी ईसा पूर्व उत्तरी भारत कितने राज्यों में वर्णित था? छठी शताब्दी ईसा पूर्व उत्तरी भारत 16 राज्यों में विभक्त था, जिसे बाद में महाजनपद कहा गया। इन 16 राज्यों की सूची किस बौद्ध ग्रंथ में दी गई है? तो आंसर हो जाएगा अंगुत्तर निकाय। 16 राज्यों की सूची किस जैन ग्रंथ में दी गई है? तो आंसर होगा भगवती सूत्र। यानी कि 16 राज्य यानी महाजनपद की जो सूची है बौद्ध ग्रंथ हो जाएगा अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ हो जाएगा भगवती सूत्र। अगला प्रश्न है, महाभारत तथा पुराणों के अनुसार महाभारत तथा पुराणों के अनुसार मगध के प्रारंभिक राजवंश की स्थापना किसने की थी? महाभारत तथा पुराणों के अनुसार मगध के प्रारंभिक राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो आंसर है बृहदत्त ने। बृहदत्त के पुत्र का क्या नाम था? जरासंध। क्या नाम था? जरासंध। बृहदत्त किसका पुत्र था? वसु का। किसका पुत्र था? वसु का। अजातशत्रु ने भगवान बुद्ध की वंदना करते हुए किस स्तूप की वेदिका पर उत्कीर्ण किया? अजातशत्रु को भगवान बुद्ध की वंदना करते हुए किस स्तूप की वेदिका पर उत्कीर्ण किया गया है? बरहुत। किस वेदिका पर या किस स्तूप पर? तो बरहुत पर किया गया है। पुराणों और दिव्यावदान में कालाशोक का उल्लेख किस नाम से है? पुराणों और दिव्यावदान में कालाशोक का उल्लेख किस नाम से है? तो आंसर हो जाएगा काकवर्ण। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय के अनुसार महाजनपदों में महाजनपद अंग की राजधानी कहाँ थी? चंपा। यानी अंग की राजधानी क्या थी? चंपा। अंग इसके प्रमुख शासक कौन थे? यानी अंग के प्रमुख शासक कौन थे? ब्रह्मदत्त। वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? यानी अंग महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा भागलपुर व मुंगेर। वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? भागलपुर व मुंगेर। मगध महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो मगध महाजनपद की राजधानी गिरिव्रज या राजगृह थी। अगला प्रश्न है, इसके प्रमुख शासक कौन थे? इसके यानी कि मगध साम्राज्य के प्रमुख शासक कौन थे? तो बिंबिसार और अजातशत्रु। अगला प्रश्न है, वर्तमान क्षेत्र कौन से हैं किसके? मगध के पटना, गया व शाहाबाद। अगला प्रश्न है, वज्जी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो वज्जी महाजनपद की राजधानी वैशाली थी। अगला प्रश्न है, वज्जी महाजनपद के वर्तमान क्षेत्र कौन से हैं? तो वैशाली व उत्तरी बिहार के जिले। काशी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो वाराणसी इसकी राजधानी थी। अजातशत्रु ने इसे किस राज्य में मिलाया? यानी किसको? काशी को। अजातशत्रु ने काशी को किस राज्य में मिला दिया? तो आंसर हो जाएगा मगध। वत्स महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? कौशाम्बी। अगला प्रश्न है, वत्स महाजनपद के प्रमुख शासक कौन थे? आंसर होगा उदयन। कौन थे? उदयन। वत्स महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र कौन से हैं? इलाहाबाद व मिर्जापुर। कौन से हैं? इलाहाबाद व मिर्जापुर। मल्ल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो मल्ल महाजनपद की राजधानी पावा व काशीनारा थी। अगला प्रश्न है, इसे कुशीनारा भी कहते हैं ना। मल्ल महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र कौन से हैं? यानी मल्ल महाजनपद के वर्तमान क्षेत्र कौन से हैं? तो आंसर हो जाएगा देवरिया, कुशीनगर और बस्ती गोरखपुर।
मल्ल महाजनपद के वर्तमान क्षेत्र है देवरिया, कुशीनगर, बस्ती, गोरखपुर। कौशल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो कौशल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती, अयोध्या। दो थी, श्रावस्ती और अयोध्या। कौशल महाजनपद के प्रमुख शासक कौन थे? कौशल महाजनपद के प्रमुख शासक थे प्रसन्नजीत। कौन थे? प्रसन्नजीत। अगला प्रश्न है, कौशल महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र कौन से हैं? कौशल महाजनपद के वर्तमान क्षेत्र कौन से हैं? तो कौन से हो जाएंगे? फैजाबाद, गोंडा, बहराइच। पांचाल महाजनपद यानी उत्तरी की राजधानी कहाँ थी? पांचाल महाजनपद उत्तरी यानी उत्तरी पांचाल की राजधानी क्या थी? तो आंसर हो जाएगा अहिछत्र, या अहिछत्र लिखा हुआ गलत है, अहिछत्र। कौन सी थी? अहिछत्र। दक्षिणी पांचाल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो काम्पिल्य। क्या थी? काम्पिल्य। काम्पिल्य वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? तो पश्चिमी जो उत्तर प्रदेश है वो काम्पिल्य का वर्तमान क्षेत्र है। शूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? शूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो आंसर होगा मथुरा, अवंतीपुत्र। अगला प्रश्न है, शूरसेन महाजनपद के प्रमुख शासक कौन थे? शूरसेन महाजनपद के प्रमुख शासक थे अवंतीपुत्र। ये यहाँ पे मथुरा राजधानी है और अवंतीपुत्र शासक है। अगला प्रश्न है, शूरसेन महाजनपद वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? यानी शूरसेन महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा ब्रजमंडल। कौन सा है? ब्रजमंडल। कुरु महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? कुरु महाजनपद की राजधानी थी हस्तिनापुर, इंद्रप्रदेश या इंद्रप्रस्थ। कुरु महाजनपद की राजधानी थी हस्तिनापुर, इंद्रप्रस्थ। अगला प्रश्न है, कुरु महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र हरियाणा व दिल्ली का यमुना क्षेत्र, यानी हरियाणा व दिल्ली का यमुना क्षेत्र कुरु महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र है। मत्स्य महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो मत्स्य महाजनपद की राजधानी थी विराटनगर। अगला प्रश्न, मत्स्य महाजनपद वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? तो मत्स्य महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र है अलवर, भरतपुर व जयपुर। अगला प्रश्न, अवंती महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? उत्तरी अवंती महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो आंसर हो जाएगा उज्जैनी, जिसे वर्तमान में उज्जैन कहते हैं। अवंती महाजनपद की दक्षिण राजधानी कौन सी थी? यानी कि दक्षिणी अवंती की राजधानी कौन सी थी? तो आंसर हो जाएगा महिष्मती। उत्तरी की है उज्जैनी और दक्षिण की है महिष्मती। अगला, चंड प्रद्योत ने इसे किस राज्य में मिलाया? शिशुनाग वंश का शासक हुआ है चंड प्रद्योत, तो इसने अवंती महाजनपद को किस राज्य में मिलाया? तो आंसर हो जाएगा मगध राज्य में मिलाया। वर्तमान क्षेत्र क्या है किसका? अवंती महाजनपद का, तो आंसर है मालवा क्षेत्र। चेदी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? चेदी महाजनपद की राजधानी थी शकरीमती सोतीवती।
शक्तिमती है ये, शक्तिमती नहीं होगा, शक्तिमती सोत्थीवती। चेदी महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? तो चेदी महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र हो जाएगा बुंदेलखंड। अश्मक महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? अश्मक जो है महाजनपद की राजधानी हो जाएगी पौतन। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में स्थित एकमात्र महाजनपद कौन सा था? अश्मक, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। दक्षिण भारत में स्थित एकमात्र महाजनपद अश्मक था। अश्मक वर्तमान में कौन सा क्षेत्र है? नर्मदा और गोदावरी के मध्य का क्षेत्र है। गांधार की राजधानी कहाँ थी? तो गांधार की राजधानी तक्षशिला थी, जो कि वर्तमान पाकिस्तान में पड़ती है। अगला प्रश्न है, तक्षशिला के प्रमुख शासक कौन थे? तक्षशिला के प्रमुख शासक थे पुष्कर सारीन। कौन थे? पुष्कर सारीन। तक्षशिला वर्तमान में कौन सा क्षेत्र है? तो तक्षशिला वर्तमान में पाकिस्तान व अफगानिस्तान का पूर्वी क्षेत्र है। पाकिस्तान व अफगानिस्तान का पूर्वी क्षेत्र वर्तमान में तक्षशिला है। कंबोज महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो कंबोज महाजनपद की राजधानी राजपुर हाटक। अगला प्रश्न और आज का आखिरी प्रश्न है, कंबोज महाजनपद वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? कंबोज महाजनपद का वर्तमान क्षेत्र कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा पाकिस्तान का आधुनिक हाजरा जिला। क्या आंसर है? पाकिस्तान का आधुनिक हाजरा जिला। ओके, तो ये टोटल थे 95 प्रश्न, जो कि कंप्लीट रिवीजन वीडियो हो सकता है महाजनपद काल का। कह सकते हैं इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आ सकता। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।